हेलो दोस्तों, मैं Rupesh Singh Unique Classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो देखिए फ्रेंड्स, आज का सेशन बहुत ही जबरदस्त और महत्वपूर्ण होने वाला है। फ्रेंड्स, आज टॉप 25 ऐसे क्वेश्चन science के लिए आए हैं फ्रेंड्स, जो कि आपके एग्जाम में खूब पूछे जाते हैं। तो आपको शुरू से लेकर अंत तक बने रहना है और सेशन को मिस नहीं करना है। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरुआत करते हैं आज के दिन का पहला क्वेश्चन। और पहला क्वेश्चन जैसा कि आपके स्क्रीन पर दिख रहा है, क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है फ्रेंड्स, तरंगों के द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान तक किसका स्थानांतरण नहीं होता है? ऊर्जा का, विक्षोभ का, माध्यम के कण का या इनमें से सभी। तो फ्रेंड्स, एक बार आंसर को आप लोगों को खुद से सोचना है, उसके बाद फिर मेरा आंसर देखना है और उसके बाद आप लोग 25 में कितने क्वेश्चन सही किए ये भी आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। तो देखिए फ्रेंड्स, इसका आंसर क्या हो जाएगा? माध्यम के कण का, यानी सी ऑप्शन क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, आपसे कह रहा है द्रव्य या पदार्थ जिससे होकर तरंग जो है संचरित होती है क्या कहलाता है? माध्यम है, तरंग पथ, बाक्स या ध्वनि पथ। तो क्या कहते हैं फ्रेंड्स उसको हम जिससे संचरित होती है उसे हम माध्यम कहते हैं। क्या कहते हैं फ्रेंड्स? माध्यम कहते हैं, यानी ए ऑप्शन क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, आपसे कह रहा है किसे एक माध्यम की आवश्यकता होती है? यांत्रिक तरंग को, विद्युत चुंबकीय तरंग को, अयांत्रिक तरंग को या प्रकाश तरंग को। तो किसको देखिए फ्रेंड्स एक माध्यम की आवश्यकता होती है? यांत्रिक तरंग को माध्यम की आवश्यकता होती है, यानी यही ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कह रहा है फ्रेंड्स, किस माध्यम से होकर अनुदैर्ध्य तरंग का संचरण हो सकता है? ठोस से, द्रव से, गैस से या इनमें से सभी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, आप सभी लोगों को बताना है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इनमें से सभी जो है, इनमें से सभी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कह रहा है अनुप्रस्थ तरंग के लिए कौन उपयुक्त माध्यम नहीं है? तो कौन सा नहीं है फ्रेंड्स? ठोस नहीं है, गैस नहीं है, आप सभी लोगों का द्रव या कोई नहीं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? कोई, इनमें से कोई नहीं इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, यानी डी ऑप्शन। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा फ्रेंड, दो लगातार शीर्ष या गर्त के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? आयाम कहते हैं, आवृत्ति कहते हैं, तरंग दैर्ध्य कहते हैं या आवर्तकाल कहते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इसको क्या कहते हैं जो है, इसको क्या कहेंगे फ्रेंड्स? तरंग दैर्ध्य कहेंगे। क्या कहेंगे फ्रेंड्स? तरंग दैर्ध्य कहते हैं, यानी सी ऑप्शन ही क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा फ्रेंड, निम्न में से माध्यम के कौन से स्थान पर दाब और घनत्व अधिक होता है? संपीड़न है, विरलन है, शीर्ष है, गर्त है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, आप सभी लोगों को बताना है। निम्न में से कौन से माध्यम से जो है दाब और घनत्व अधिक होता है? तो किसका अधिक होता है फ्रेंड्स, आप सभी लोगों को बताना है। तो इसका आंसर हो जाएगा संपीड़न। क्या हो जाएगा? संपीड़न जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, कह रहा है ध्वनि उत्पन्न करने वाली वस्तु के लिए अनिवार्य दशा क्या है? वस्तु का गर्म होना, वस्तु का गति में होना, वस्तु का कंपन होना, या आप सभी लोगों का वस्तु पर कुल बाह्य बल शून्य होना। तो इसका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वस्तु का कंपन होना, यानी सी ही ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन कह रहा फ्रेंड्स ध्वनि की आवृत्ति बढ़ने पर उसका तारत्व बढ़ता है, घटता है, न्यूनतम हो जाता है या घटकर शून्य हो जाता है। तो ध्वनि की आवृत्ति बढ़ने पर उसका तारत्व बढ़ता है, यानी यही ऑप्शन क्या होगा, उस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कह रहा है फ्रेंड ध्वनि की प्रबलता को हम किसमें मापते हैं? फाइव स्टार लगा लीजिए। ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में आप सभी लोगों के फ्रेंड्स पूछा गया है। तो किसमें मापते हैं? हर्ट्ज में, डेसिबल में, मीटर में, सेकंड में। तो किसमें मापते हैं फ्रेंड्स? डेसिबल में मापते हैं, यानी बी ऑप्शन क्या होगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कह रहा है फ्रेंड्स साधारण बातचीत वाली ध्वनि की तीव्रता लगभग कितनी होती है? 30 से 40 डेसिबल, 140 से 150 डेसिबल, 110 से 120 डेसिबल, 45 डेसिबल। तो कितनी होती है फ्रेंड्स? इसका जो है 30 से 40 डेसिबल होता है, यानी ए ऑप्शन क्या होगा, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आप सभी लोगों से, ये भी बड़ा ही शानदार सवाल है। कह रहा कितने डेसिबल से ऊपर की ध्वनि मनुष्य को पागल कर सकता है? पचासी डेसिबल, 130 डेसिबल, 150 डेसिबल या 0 डेसिबल। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, 150 डेसिबल के ऊपर ध्वनि है तो फ्रेंड्स आप सभी लोग पागल हो जाएंगे, इस बात का ध्यान देना। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कह रहा है फ्रेंड्स एकल आवृत्ति वाले ध्वनि को क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? स्वर कहेंगे, टोन कहेंगे, संगीत कहेंगे या शोर कहेंगे। तो इसको क्या कहा जाता है फ्रेंड्स? टोन कहा जाता है, यानी बी ऑप्शन क्या होगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। किसमें ध्वनि सबसे तेज चलती है? स्टील में, वायु में, निर्वात में, जल में। तो देखिए फ्रेंड ध्वनि किसमें सबसे तेज चलती है? स्टील में चलती है, यानी लोहे में। आप लोग देखिए फ्रेंड्स मारते होंगे तो बहुत तेज आवाज आती है, तो इसलिए ए ऑप्शन क्या होगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन कह रहा है प्रतिध्वनि किसका अनुप्रयोग है? परावर्तन का, अपवर्तन का, विवर्तन का, इनमें से कोई नहीं। तो प्रतिध्वनि किसका अनुप्रयोग है फ्रेंड्स? परावर्तन का है, यानी ए ऑप्शन क्या होगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है फ्रेंड्स शेर की दहाड़ और मच्छर की भनभनाहट में किसकी तारत्व अधिक है? शेर के दहाड़ की, दोनों की तारत्व एक समान है, मच्छर के भनभनाहट की या कोई नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स, शेर की दहाड़ दहाड़ और मच्छर की भनभनाहट में किसकी तारत्व अधिक है फ्रेंड्स? मच्छर के भनभनाहट की, यानी सी ऑप्शन क्या होगा, यही इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है फ्रेंड, कुछ जंतु भूकंप से पहले परेशान हो जाते हैं क्योंकि भूकंप मुख्य प्रघात प्रघाती तरंग से पहले कौन सी ध्वनि उत्पन्न करते हैं? अब श्रव्य, पराश्रव्य, श्रव्य, इनमें से सभी। तो कौन सा करते हैं फ्रेंड्स? अब श्रव्य करते हैं, यानी ए ऑप्शन क्या होगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कह रहा है फ्रेंड, निम्न में से कौन पराश्रव्य ध्वनि उत्पन्न नहीं करते? डॉल्फिन, चमगादड़, पोरपोइज या राइनोसिरस। तो निम्न में से कौन सा फ्रेंड्स ऐसा जीव है जो आपका पराश्रव्य ध्वनि उत्पन्न नहीं करता? तो राइनोसिरस है। क्या है? राइनोसिरस, यानी डी ऑप्शन क्या होगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। आगे फ्रेंड्स क्वेश्चन कह रहा है कि वायुयान की चाल को किसमें मापी जाती है? विषम संख्या, सम संख्या, मैक संख्या, बाइनरी संख्या। तो किसमें मापते हैं फ्रेंड्स? मैक संख्या में मापा जाता है। ये भी क्वेश्चन बड़ा महत्वपूर्ण है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। सी ऑप्शन क्या होगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है फ्रेंड, चमगादड़ किस ध्वनि की मदद से अंधेरे में भी उड़ पाते हैं? श्रव्य है, अवश्रव्य है, पराश्रव्य है, कोई नहीं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? आप सभी लोगों का आंसर हो जाएगा पराश्रव्य हो जाएगा, यानी सी ऑप्शन क्या होगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है फ्रेंड्स, समुद्र की गहराई जल के नीचे छिपी चट्टानों, घाटियों, पनडुब्बियों, हिमशैल, डूबे हुए जहाजों का पता लगाने के लिए किस तकनीक का उपयोग किया जाता है? रडार का, लिडार का, रसार का या सोनार का? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? सोनार का। और देखिए फ्रेंड्स, सोनार का फुल फॉर्म भी पूछा जाता है, इसका फुल फॉर्म क्या होगा आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि इसका फुल फॉर्म क्या होगा। बहुत ही महत्वपूर्ण है और कई बार पूछा भी गया है। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स आपसे कह रहा है किसी विद्युत धारा के सतत और बंद परिपथ को क्या कहते हैं? विद्युत आवेश कहेंगे, विद्युत धारा कहेंगे, विद्युत परिपथ कहेंगे या विद्युत जनित्र कहेंगे। तो किसी विद्युत धारा के सतत और बंद परिपथ को क्या कहते हैं फ्रेंड्स? विद्युत आवेश कहेंगे, यानी ए ऑप्शन क्या होगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कह रहा है फ्रेंड, विद्युत आवेश के प्रवाह की दर को क्या कहते हैं? विद्युत धारा, प्रतिरोध, प्रतिरोधकता या विभवांतर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? विद्युत धारा हो जाएगा, यानी आपका ए ऑप्शन ही इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है फ्रेंड, धातुओं के तार में आवेशों के प्रवाह की रचना करते हैं, न्यूट्रॉन, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन, पॉजिट्रॉन। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? इलेक्ट्रॉन होगा, यानी सी ऑप्शन ही क्या होगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। देखिए फ्रेंड, जो आवेश होते हैं वो इलेक्ट्रॉनों पर ही होते हैं, इस बात का ध्यान देना, और इलेक्ट्रॉन पर ऋण आवेश होता है। आज के सफर का देखिए फ्रेंड्स आखिरी क्वेश्चन है। क्वेश्चन कह रहा है किसी परिपथ में विद्युत धारा को मापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं?